हेलो मेरे प्यारी दोस्तों कैसे हो आप आई होप कि आप बहुती अच्छे होंगे दोस्तों आज जो हमारे टोपिक है वो हम 10 most important mcuq की बात करेंगे जिसमें कि जिसे कि आपकी जो accountancy की knowledge है वो बहुती ज्यादा इंप्रोव हो जाए तो चलिए शुरुवात करते हैं कि जो हमारे 10 most important mcuq है वो क्या है तो हमारा first question है वो क्या है the term current assets include यानकी जो current assets है उसमें किसको सामिल किया जाता है तो इसमें जो हमारा correct answer है वो है A debtors जो हमारे second question है वो क्या है accounting principle art यानकी जो लेखांकन सिधान्त है वो क्या है इसका जो correct answer है वो B है made by man यो कि जो सिधान्त जो बनाए जाते हैं वो ना तो government के दवारा बनाए जाते हैं ना ला के दवार बनाए जते हैं ये किसके दवार बनाए जाते हैं मेन के दवार इसलिए जो इसका जो प्रक्रिक्ट आंचर है वो क्या है बी है अगला जो हमारे तो एक्वेशन होती है वह क्या होते है, capital plus liability is equal to assets. हमारी जो, अब 4 नंबर का जो क्युस्टन है, वो क्या है, पर्सनल accounts are related to, जो हमारे व्यक्तिकत जो खाते होते हैं, वो किसे relate करते हैं, तो इसमें, जो हमारा correct answer है, वो है B, वो जो हमारे person होते है, firm and company जो होते हैं, उनसे relate करते हैं हमारे personal account हमारा जो 5 जो question है वो क्या कहता है real accounts are related to जो हमारे वास्तिक जो खाते होते हैं वो किस से relate करते हैं इसका जो answer है correct answer वो हमारा D जो हमारी assets होती है जितनी भी assets होती है current non current जितनी भी assets होती है वो हमारी real account के under में आती है तो हमारा क्यूशन है उसमें पूच रहा है गुडवील अकाउंट है जो हमारे क्याती है वो कौन सा खाता होता है तो हमारे इसमें जो आंस्वर है वो है B होता है पुन्जित को खाता है वह कौन सा अकाँट होता है इसमें ہमारे करएक्टा आंसवर है वह है a o अपनाने के लिए उसके होते हैं अपरोक्त सभीảng कहले हैं वह बहुत ही इंपोर्टेंट कि जंद है कि परचेज जो बुक होती है उसमें किसका किसको रिकॉर्ड किया जाता है इसका जो करक्ट आंस्वर हमारा भी credit purchase of goods जो जितनी भी हमारी उधार की जितनी पर्चेज होती हो भी relate करते goods से तो वह हमारी किसमें करद की जाती है purchase book में record की जाती है अब जो हमारा लाश्ट होगी और mcq सभी समझ में आ गया होंगे ऐसी और भी वीडियो पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब